Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. So आज का जो टॉपिक है गाइस वो है आपके पर्सन जो है ना लगातार आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या उनका मेन लक्ष्य है, क्या उनके इंटेंशंस है एंड डेफिनेटली उनके इरादे का क्या है। Okay, so of course it will be a timeless collective for all zodiac signs and it is a general prediction. आप जानते ही हो कि मैं कार्ड्स को वेरीफाई भी करूंगी, क्लैरिफाई भी करूंगी, तो प्लीज़ रीडिंग को लास्ट तक देखना, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और ये एक जनरल prediction है, ठीक है, it may or may not resonate, so take it whatever it resonates and leave the rest. So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स है उनके ज़िंदगी में उनके पार्टनर्स जो है हम्म, क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, उनके इरादे किस तरह से है, प्लीज़ बताएं universe. Thank you universe, thank you spirits and thank you guides. Please बताएं universe. Thank you universe, thank you spirits and thank you guides. <clears throat> Hmm. The Devil, the Two of Wands, the Two of Swords. Bottom of the deck we do have the Five of Swords and Knight of Swords, Nine of Cups and Strength. Okay. <clears throat> Aquarius, Gemini, Libra, Kumbh, Mithun, Tula राशि यहाँ पे है। Ten of Wands, Aries, Leo, Sagittarius यहाँ पे है। डेविल, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि यहाँ पे, मेष, सिंह, धनु राशि यहाँ पे, कुंभ, मिथुन, तुला राशि है यहाँ पे। यहाँ पे आई डू फाइंड कि yes we do have the Cancer, Pisces and Scorpio also. First important numbers है seven, ten, fifteen and two two. हो सकता है two two, twenty two, twenty two, triple two important हो सकता है। अच्छा, कुछ मैं आपके पर्सन के बारे में मैं बता देती हूँ ताकि आपको पता चले, क्लूज एटलीस्ट पता चले कि ये इंसान आप ही से रिलेट करते हैं। ये इंसान हमेशा इनका जो बोलने का तरीका है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा रूड या हार्श या एरोगेंट हो सकता है। The way they speak and काफ़ी कॉन्फिडेंट हो सकता है ये इंसान। दूसरा चीज़ है अपने पर्सनालिटी को काफ़ी अच्छा से कैरी करते हैं ये इंसान। और कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन जो है किसी के साथ पार्टनरशिप बिजनेस में हो सकता है। कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन जो है हम्म they always have the lust and affinity towards sex. ये भी हो सकता है कि uh, उनके ऑपोजिट जेंडर के लिए इनका हमेशा ही सेक्सुअल रिलेशनशिप्स काफ़ी प्रायोरिटी लिस्ट में रहा है। और कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन जो है मिलिट्री, आर्मी, नेवी, नेवी में काम करने का सबसे ज़्यादा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ये अगर ठान लेते हैं कुछ चीज़ इनको अचीव करना है ज़िंदगी में तो वो ये करके रहेंगे, ठीक है। ऑलराइट, काफ़ी मैकेनिकल थॉट्स है, इमोशनल मैं कम ही देख पा रही हूँ, ठीक है, इमोशनल चीज़ मैं कम ही देख पा रही हूँ, बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि सिटी कल्चर जिस तरह से है उस तरह से है, ठीक है। विलेज कल्चर नहीं है यहाँ पे, सिटी कल्चर बहुत ज़्यादा है। मैंने क्यों कहा सिटी कल्चर, इसका भी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगी ना। पहली दफ़ा में यहाँ पे दिखा रहा है सेवन ऑफ स्वर्ड्स। अक्सर ये इंसान आपके बारे में जो भी सोचते हैं, whatever be it a positive thought, be it a negative, ठीक है, ये इंसान हमेशा ही मैनिपुलेटिव वे में ही आपके साथ पेश आए हैं ना, अपने आइडेंटिटी को हमेशा कवर अप किया है। अगर आपके साथ इनका बातचीत होता भी है तो भी इन्होंने, ठीक है, बहुत कुछ चीज़ आपसे हाइड किया हुआ है। अपने पास्ट के मामले में हाइड किया हुआ है, अपने नौकरी के मामले में हाइड कर सकते हैं, वो किस किस इंसान से डील करते हैं इस विषय में भी हाइड कर सकते हैं। बट कंटिन्यूअसली जो भी सोचते हैं, ठीक है, आपके बारे में, उन आपको देखो ये इंसान हासिल करना चाहते हैं ना इन अ ट्विस्टेड वे, मैं नहीं बोल रही in a straight manner, in a twisted way, ठीक है। और अगर ये किसी से भी खफा है तो भी जानने नहीं देंगे, ठीक है। इनका वे ऑफ रिएक्शन काफ़ी अलग होता है, ठीक है, आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है। और मुझे दिख रहा है इन्होंने पास्ट में भी आपके साथ मैनिपुलेटिव गेम्स में इन्वॉल्व हुए हैं। शतरंज जिसको बोला जाता है, अगर हम हिंदी भाषा को देखें शतरंज बोला जाएगा इसको। खेल खेल में ही इनका ज़िंदगी जिस तरह से गुजारता है, काफ़ी ये इंसान जो है मुझे दिख रहा है इनका जो शार्प लुक्स है, ठीक है, पता नहीं क्यों ऐसा होता है, ऐसा साइकोलॉजी में ऐसा कहा जाता है कि we always get attracted to those people generally who are like this, ठीक है। सो आप इस इंसान से आकर्षित हुए, आप प्रेम में आए, मोह में आए, ठीक है। एंड डेफिनेटली ये इंसान, मैं नहीं बोलूँगी कि अपने वादे से मुकर जाने वाले हमेशा ही रहेंगे, बट नो, जब आपकी ज़रूरत होगा ये इंसान ऐसे ही सोचते हैं कि वो आपको हमेशा सेव कर लेंगे, ठीक है। But right now maybe it is not the time to confess the love. हो सकता है उनका उनका भी सोच मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि उनको लगता है अभी सही समय नहीं आया है।
To confess everything. उनके अभी बहुत सारे गोल्स, एम्बिशन, टारगेट बहुत ज़्यादा हो सकता है। ऑफिस से बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी जो उनको कंप्लीट करना है। ये इंसान कोई सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर हो सकता है, आप लोग इंटरनेट में मिले हो ऐसा भी हो सकता है। एंड इंटरनेट की दुनिया भी एक राहु की दुनिया माना जाता है, जहाँ पे आपको इनका एडिक्शन पर गया और ये कैजुअल डेट पे कुछ लोग मिले हैं, आप लोग सीरियसली नहीं लिए थे रिलेशनशिप को। धीरे धीरे जब आपने कहा कि नहीं, I want a serious and committed relationship, तब शायद ये बैक ऑफ कर गए। इस तरह से भी हो सकता है। और बहुत ज़्यादा स्ट्रांग चांसेस मुझे दिख रहा है फॉर मेनी ऑफ यू, ठीक है, फॉर मेनी ऑफ यू ये इंसान के ऑलरेडी एक ऑप्शन है। इधर तो ये शादीशुदा है, वो आपसे छुपाए होंगे, या ये ऑलरेडी किसी के साथ तो ठीक है है engaged, but they are not showing it to you. हम्म, और ये एक दो धारी तलवार की तरह, क्या इनको करना है समझ में नहीं आता। सो कॉन्स्टेंटली ये सोच रहा है कि मैं ऐसा करते करते ना अपने आप को डैमेज करता जा रहा हूँ या डैमेज करती जा रही हूँ, तो मुझे ऐसा नहीं रहेगा। Can you see with the five of swords, जिस तरह से उन्होंने आपको रिफ्यूज करके हो, ब्लॉक करके हो, ठीक है, आपको आपसे छुपा के हो, आपकी दिल तोड़ा गया है, आपसे ही खफा थे ये, तो उनको भी ऐसा लगता है कि उनका ही डैमेज हुआ है सबसे ज़्यादा, क्योंकि किसी को हार्ट करने से, किसी के सेंटिमेंट्स को इफेक्ट करने से गाइस वही हार्ट होते हैं। रेड फ्लैग्स आपको भी मिला था ये इंसान से दूर रहने का, बट आपने सुना नहीं और आप अननेसेसरली हर्ट हुए। आपका दोष यही था कि आपने इनसे प्यार किया और ये बहुत स्ट्रांग विल्ड पर्सनालिटी है, बहुत डोमिनेंट, बहुत ज़्यादा emotional, not emotional at all, I don't find emotions, ठीक है, हिडन इमोशंस हो सकते हैं बट वो एटलीस्ट दिखाते नहीं है, सरफेस लेवल पे तो आता नहीं है। हमेशा ही हर एक रिलेशनशिप को बिजनेस के तौर पे लेते आए हैं, मतलब मैंने कुछ दिया तो मुझे कुछ तो पाना ही चाहिए ना। हो सकता है आप दोनों के प्रायोरिटीज मैच नहीं हो रहा है, ये भी ये सोच रहे हैं। ऐसा भी सोच रहे हैं कि आप दोनों के जो गोल है वो अलग-अलग है, आप दोनों के फाइनेंशियल बैलेंस अलग-अलग है, आप दोनों के स्टेटस अलग-अलग है। This person is not at all spiritually inclined, I am telling you. जो भी आज आप इस रीडिंग को देख रहे हैं, आप स्पिरिचुअली इंक्लाइंड है बट ये नहीं है। आपको उनका आदत पड़ जाता है, आपने उनको मनाने की भी कोशिश की, आपने उनके साथ बार्गेन करने की भी कोशिश की, इक्वेशन अच्छा नहीं चल रहा है। और ये खुद भी ये जानते हैं कि इनका फॉल्ट है, बट they are determined.
Okay, they are determined, like उनको आप कैसे चेंज करोगे। Now nine of cups and with the strength, ठीक है, ये तभी रिलेशनशिप और एक स्ट्रॉन्गर पोजीशन में पहुंच सकता है जब इनफैक्ट आपकी खुशियों के ऊपर वो ध्यान दे और आप भी इनकी खुशियों पे, मतलब आप वो जो चाहते हैं उनको वो करने दो। अगर आप रोक टोक करोगे तो ये और भी भाग जाएंगे। ठीक है, मुझे ऐसा सिचुएशन पता नहीं क्यों समझ में आ रहा है <clears throat> कि ऐसा है कि आप उनको कमिटमेंट चाहते हो, बट ये देखो ये जो शेर है ना, I know the strength card is a card of commitment, but यहाँ पे आप शेर को देखो, आप शेर को जोर जबरदस्ती पकड़ रहे हो। ठीक है, कैन यू सी दैट? ये आपकी एनर्जी है, आप इसको जोर जबरदस्ती पकड़ रहे हो, बट क्या ये आपके पास रहना चाहते हैं? Can you feel like? So शायद ये ऐसा समझते हैं कि अगर इन्होंने आपके साथ रिलेशनशिप को कंटिन्यू किया, क्या आप उनके ऊपर फोर्स करोगे? क्या आप उनको जो भी मन चाहे करने दोगे? जो भी मन चाहे मतलब एटलीस्ट उनका फ्रीडम क्या ख्याल रखोगे? Can you, will you do that? Yes और no, that is their question. Okay, now let me verify. यहाँ पे वेरीफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Why this seven of swords? Yes, completion. यहाँ पे वही है कि इन्होंने अपने जीवन में बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा रिलेशनशिप देखा है जो ट्रस्ट के ऊपर था। शायद किसी का भी आपके पर्सन में, फैमिली में किसी का भी उन्होंने लॉस होते हुए देखा। मे बी उन्होंने ऐसा किसी को भी देखा अपने फ्रेंड का भी कि एक फ्रेंड एक किसी को प्यार करते थे, लेकिन जब वो चले गए तब उन्होंने कुछ ऐसा अपने जीवन को अंत कर दिया। तो ये सब कुछ चीज़ देखा हुआ है, तो हो सकता है इन्हीं का जो नेगेटिव इफेक्ट है आपके पर्सन के ऊपर पड़ा है कि ये भी कुछ इस तरह से रिवेंजफुल पर्सनालिटी में बदल चुके हैं। ठीक है, और ये किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पाते, चाहे आप जितना भी ऑनेस्ट क्यों ना हो। मतलब उनके लिए ऑनेस्टी होना नहीं चाहिए। उनके लिए आजकल के दुनिया में मतलब सीधे उंगली से घी नहीं निकलता है, तो उंगली को टेढ़ा करो, इस तरह का बात करते हैं ये। Why this ten of wands? Impartiality. हम्म, इन्होंने देखा कि आ, देखो इस तरह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ये ऐसा सोचते हैं कि आप बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, ऐसे इंसान हो जो काफ़ी फेयर बैलेंस्ड रहते हो, आपने कभी भी अन्याय को सपोर्ट नहीं किया है, हमेशा उसके अगेंस्ट में आप गए हो। एंड डेफिनेटली यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि वो इस आ, आपकी जो ये क्वालिटी है, ठीक है, इसको बहुत अच्छा से मानते हैं कि आप किसी को भी रेस्क्यू करोगे, किसी को भी बचा लोगे आप, इवन उनको भी अगर वो डेंजर में है तो। आपके अंदर कोई पार्शियलिटी नाम की कोई चीज़ नहीं है, तो ये सब भी है। So why this devil card?
Why this devil card? Devil card यहाँ पे क्यों है? ओके, ग्रेटिट्यूड। देखो यहाँ पे मुझे इस तरह से महसूस हो रहा है कि आप एक सिंसियर कमिटमेंट, आप एक सिंसियर रिलेशनशिप इनसे डिमांड कर रहे थे, but on the other hand ये ऐसा सोच रहे हैं कि मेरा जो इरादा है मैं कामयाब हो पाऊंगा या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं क्या इस इंसान के लिए कुछ कर पाऊंगा, कुछ कर पाऊंगी। मतलब वो खुद जानते हैं उनके अंदर क्या फॉल्ट है, क्या एडिक्शंस है, क्या प्रॉब्लम्स है, उनको पता है। सो दे आर फीलिंग कि क्या वो रेसिप्रोकेट कर पाएंगे आपसे। Now why this two of wands and two of swords एक साथ देख लेते हैं यहाँ पे। <clears throat> Two of wands and two of swords क्यों आया? Because they are very guilty. Why they are guilty? क्योंकि उन्होंने एक साथ दोनों रिलेशनशिप को हैंडल किए, या उन्होंने करियर के ऊपर ज़्यादा फोकस किया, रिलेशनशिप के ऊपर ज़ीरो। उन्होंने आपको टाइम नहीं दिया, आपका केयर नहीं किया, आपका कोई देखभाल नहीं किया, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठाया। So they are really ashamed, right? तो उनका माइंड हमेशा दो दो चीज के ऊपर था। Right now they are very guilty, ठीक है। So why this five of swords? Five of swords क्यों है यहाँ पे? डिस्पॉन्डेंस। देखो आपने इनको संभालने की कोशिश की, लेकिन ये इंसान को जब बिगड़ना होता है तो बिगड़ाई देते हैं ये। यहाँ पे देखो इस इंसान को अपने मनाने का, बार्गेन करने का, मैंने आपको बताया कि आपने शायद बोला होगा कि let's give a try, but इन्होंने सुना ही नहीं, ठीक है। And strength, why this strength card has come? Enlightenment, yes. यहाँ पे भी सन है, यहाँ पे भी लियो है। सो ऑफकोर्स ये इंसान जो है, ठीक है, आप ही इनको संभाल सकते हैं, but in a positive way you can change this person, ठीक है। जब तक इनका ज्ञान, जिसको बोला जाता है ना कि the third eye does not get awakened ना, तब तक इनको समझ में नहीं आएगा। मैंने आपको यही बताया कि this person is not spiritually awakened. हो सकता है कि धार्मिक आचार में मानते हैं, बहुत कुछ धार्मिक चीजें भी करते हैं, लेकिन स्पिरिचुअल होना अलग बात होता है। They still don't know what is right and what is wrong. Okay, so इनका फ्यूचर एक्शंस भी हम देख लेते हैं guys. What is the future action of this person? <clears throat> Vanity, acceptance and we do have the miracle. Miracles तभी पॉसिबल होगा, मुझे यहाँ पे दिख रहा है, जब ये अपने अहम से, अपने ईगो से, अपने स्टबर्ननेस से, मतलब जिद्दीपन से बाहर आएंगे, थोड़ा पार्टी वार्टी करना बंद करेंगे, एडिक्शन से थोड़ा बाहर आएंगे, जैसे भी आप हो वैसे एक्सेप्ट करेंगे। और ये तभी पॉसिबल हो रहा है जब मिरेकल्स हो रहा है। और मिरेकल सबके साथ होना है ऐसा ज़रूरी नहीं होता। अगर मिरेकल है, इफ देयर इज अ, ठीक है, divine blessing for both of you, then both of you are going to accept each other. ठीक है, फ्यूचर एक्शन मुझे यही दिखाई दे रहा है। But I do think when miracle card has come, जब मिरेकल कार्ड आ चुका है तब तो और कुछ बोलने का ज़रूरत ही नहीं है। Understood? So this can be the future action of this person. So I do feel that, ठीक है, एक ओरेकल कार्ड देख लेते हैं आपके लिए एडवाइस, आपको क्या करना चाहिए, whether you should, uh, do anything right now or not. True love, this love is once for a lifetime. Congratulations. ठीक है, spiritual connection, a relationship has a connection that goes beyond this lifetime. ठीक है, ये पिछला जो जन्म का तार है ये जुड़ा हुआ है, जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है। चाहे जो भी हो इनका फैसला, आप दोनों अभी भी okay on a platonic level आप जुड़े हुए हो, और मुझे नहीं लगता है ये कनेक्शन टूटेगा, नहीं लगता है मुझे। चाहे आप कहीं पे भी हो, you will be both connected to each other and this is a true love. भले ही आप बोल सकते हो ये एक डेविलिश है, ये बहुत ज़्यादा बिगड़ेल है, ठीक है, ये इस तरह के इंसान है, लेकिन ये आपके साथ, can you see the cord, the cord is connecting. ठीक है, ये कॉर्ड कनेक्ट कर रहा है आप दोनों को, इसको आप डिनाई नहीं कर सकते। ठीक है, तो स्पिरिचुअल, अगर आप स्पिरिचुअल इवोल्यूशन के थ्रू, ठीक है, ये रिलेशनशिप का जो पैटर्न है ये सही हो सकता है। So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like, please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot and take care. Thank you.